हलो गाईज, माई नेम इस प्राती माभाक्ती और वे इनकेम टू मैं चानल, तोड़े इन दिस वीडियो, आई इम गूँँ टू शेर वीडियो अब टू, दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने जा रहे हूं प्रेपजीशन अब टू, तो समझते हैं कहां कहां पे अप्टू का यूज किया जाता है, अप्टू, इसका हिंदी देखे तो इसका हिंदी होता है तक, इसका फर्स्ट यूज है अप्टू, सर्टेन डिस्टेंस, निश्टिक दूरी तक, यानि निश्टिक दूरी के लिए, सर्टेन डिस्टेंस के लि वह पाँच किलोमीटर तक गया, तो यहाँ पे 5 किलोमीटर क्या हो गया आपका, फाइफ किलोमीटर हो गया, निस्चित डूरी चर्टेन डिस्टेंज, फिक्स डिस्टेंज, इसलिए पे अप्टू का यूस किया गया है, अगला इसका एक्जाम्बल है, she ran up to 8 km, वो 8 km तक दोड़ी, तो रहाँ पे 8 km क्या है आपका, 8 km है certain distance, निश्चित दूरी, fixed distance, इसलिए हाँ पे up to का use किया गया है, अगले इसका point है, up to certain place, निश्चित अस्थान तक, यानि निश्चित अस्थान के लिए certain place के लिए, fixed place के लिए भी up to का use किया जाता है, example से समझते हैं, I went up to home, मैं घर तक गया, तो यहाँ पे home आपका क्या है, home आपका एक certain place है, निश्चित अस्थान है, fixed place है, इसलिए हाँ पे up to का use किया गया है, अगले example है, he goes up to market, वो market तक जाता है, तो यहाँ पे market क्या है अपका, market आपका certain place है, निश्चित अस्थान है, fixed place है, इसलिए हाँ पे up to का use किया गया है, अगले इसका पॉइंट है up to certain age निश्डित आयू तक यानि निश्डित आयू के लिए certain age के लिए fix age के लिए भी up to का use किया जाता है example से समझते हैं he should not keep mobile up to 18 यानि उसे 18 की उम्र तक mobile नहीं रखना चाहिए तो यहाँ पर 18 आपका certain age है निश्डित आयू है तो इसके लिए भी up to का use किया जाता है अगले इसका use है up to certain time निश्डित समय तर यानि निश्डित समय के लिए certain time के लिए fix time के लिए भी up to का use किया जाता है example से समझते है I sleep up to 2 a.m. यानि मैं दो बज़े तक सोता हूँ तो 2 a.m. क्या है है आपके 2 a.m. आपका है certain time fixed time यानि निश्डित समय तो निश्डित समय के लिए fix समय के लिए भी up to का use किया जाता है अगले इसका point है choice यानि पसंद एक्जामपल से समझते है it's up to me whether I call him or not it's up to me यानि ये मुझपे है whether I call him or not कि मैं उसे बुलाओं या नही यानि कहने का मतलब कि ये मेरी choice है मेरी पसंद है कि मैं उसे बुलाओं या नहीं तो इसके लिए भी choice के लिए भी up to का use किया जाता है अगला use है fit for उप्यूक्त या लायक यानि जब कभी भी कोई भी बेटी किसी कारिक को करने के लिए लायक होता है उप्यूक्त होता है तो इसके लिए भी up to का use किया जाता है इक्जांपल से समझते हैं he is not up to this word यानि वह इसकाम के लायक नहीं है यानि वह इसकाम के उप्यूक्त नहीं है तो इसके लिए भी up to का use किया जाता है तो बस आज के लिए इतना ही मिलती हूँ next वीडियो में और यह वीडियो आपको कैसा लगा कोमेंट सेक्षन में जरूर बता है थैंक्यू